नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल GT mission 2030 में। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और काफ़ी अवेटेड वीडियो है, ठीक है। मैंने एक वीडियो बनाई है जिसमें आपको 50 लाख का portfolio बना के दिया है। एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने आपको एक 50 लाख कह रहा हूँ, सॉरी 50,000, ठीक है, एक्सट्रीमली सॉरी, 50,000 का portfolio बना के दिया है। एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने आपको 1 लाख रुपए का portfolio बना के दिया है। अब ये वीडियो है जिसमें हम 2 लाख रुपए का portfolio बनाएंगे, ठीक है। 2 लाख रुपए के portfolio में सबसे बेसिकली चीज 75,000 हम रखेंगे बिल्कुल safe sector, safe stocks, establish stocks जिनको आप बड़े हाथी या ब्लू चिप जिनको कहा जाता है। बाकी 1,25,000 को हम रखेंगे ग्रोथ वाले स्टॉक में, ठीक है। ग्रोथ वाले स्टॉक में दो प्रकार के स्टॉक होते हैं, मिड कैप साइज के स्टॉक होते हैं और स्मॉल कैप साइज के स्टॉक होते हैं। इस प्रकार से हम लोग अपने इस 2 लाख रुपए को मार्केट में आज स्टॉक्स में लगाने वाले हैं, ठीक है। 25,000 के रहेंगे 4 स्टॉक, 20,000 के रहेंगे 2 स्टॉक, ठीक है। ये हो जाएगा आपका 1 लाख रुपया, ये फर्दर हो जाएगा आपका 20,000 रुपया, और 15,000 पर हम लोग लगाएंगे अगेन 4 स्टॉक में, तो ये हो जाएगा आपका 60,000 रुपीज। तो 1,40,000 एंड 60,000 मिला के हो जाएंगे आपके 2 लाख। तो टोटल स्टॉक हो जाएंगे आपके 10 स्टॉक्स। तो इस प्रकार से हम लोग आज इन्वेस्ट करने वाले हैं। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, स्टॉक पे सीधा आते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक जो है वो है दोस्तों L&T, Larsen and Toubro. आपको कभी भी ब्लू चिप स्टॉक में पैसा लगाना है तो मुझे ये स्टॉक सबसे अच्छा लगता है, जो कि इतना चला नहीं है और इसके बिना इंडिया ग्रो हो नहीं सकता। स्टॉक की पी बहुत अच्छी है, वैल्यूएशन बहुत अच्छी है। स्टॉक फिलहाल जो ट्रेड कर रहा है 1895 पे ट्रेड कर रहा है और एक बहुत मैसिव, बहुत बड़ी कंपनी है, सिर्फ इंडिया के अंदर नहीं बाहर भी बहुत बड़े प्रोजेक्ट हैं इसके।
इंडिया में तो कुछ भी करना है तो सारे के सारे बिड यही जीत जाते हैं, ठीक है। चाहे वो बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट हो, चाहे वो मेट्रो का प्रोजेक्ट हो, चाहे वो कोई स्टेडियम का प्रोजेक्ट हो, कुछ भी बड़े से बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर हो, बिना L&T के तो इनके बराबर सस्ती अच्छी कोई बिड डाल ही नहीं पाता। तो इसमें हम लोग 25,000 रुपये अपने सेफ बेट, जिसमें हमको सोचने की जरूरत है ही, वो लगा के चले, ठीक है। अगला स्टॉक आता है दोस्तों ITC, ठीक है। ITC limited मैं बहुत पहले से इसको रिकमेंड करते आ रहा हूँ और इसको अभी भी बाय करना चाहिए 316 के भाव पे। 23.8 की पी है, 33.6% का ROC है, 24.8% की ROE है, बताने की जरूरत है नहीं। FMCG में ये कंपनी है, एग्रो केमिकल के अंदर ये कंपनी है, होटल्स में ये कंपनी है एंड सिगरेट टोबैको में, ये सबको पता है। बहुत ही डाइवर्सिफाइड टाइप की कंपनी है, बिंदास बाय करिए, सोचने की जरूरत है नहीं। ये स्टॉक एक दिन आपको 1000 के ऊपर भी मिलेगा। पिछले 4-5 साल से चला नहीं है, बट अब चला है तो लंबा चलेगा, ठीक है। इसमें भी हम लोग 25,000 रुपये आज लगाते हैं अपना। तो टोटल अब तक हम 50,000 रुपये अपने इन्वेस्ट कर चुके हैं। तीसरा स्टॉक है दोस्तों वो है HCL take. Again एक ब्लू चिप कंपनी, बहुत बेहतरीन कंपनी। देखिए आप इन्फोसिस में भी पैसा लगा सकते हैं, आप TCS में भी पैसा लगा सकते हैं, आप विप्रो में भी पैसा लगा सकते हैं, आप टेक महिंद्रा के अंदर भी पैसा लगा सकते हैं। मुझे HCL take में क्या पसंद है, इस स्टॉक की वैल्यूएशन 19.5 की इसकी जो प्राइस टू अर्निंग है और ROC ROE इसकी कहीं बेहतरीन। मुझे ये स्टॉक पसंद। अगर आप पूरे IT sector की बात करें, इसमें ज़्यादा ग्रोथ है, स्टॉक में ज़्यादा स्पेस है, ठीक है। और प्लान तो खैर इंडिया का IT sector में तो आप कुछ भी चुन लीजिए, वैसे आप इनमें से भी कोई भी कंपनी उठा लेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो इसमें भी हम लोग अपने 25,000 रुपये लगा के चलते हैं। तो अब तक हमने 75,000 जो रुपये लगाया है वो ब्लू चिप कंपनी के अंदर लगाया है, बढ़िया कंपनी के अंदर लगाया है, अच्छी कंपनी के अंदर लगाया है, जो कि हमारे 2 लाख रुपए को एक सेफ बेट प्रोवाइड करते हैं, एक बैलेंस प्रोवाइड करते हैं। अब आगे हम लगाते हैं दोस्तों एक डीवीज लेबोरेटरी, ये भी एक लार्ज कैप टाइप की ही कंपनी है, ठीक है। इसके अंदर भी हम लोग 25,000 रुपये लगाएंगे। ये क्यों, आप देखेंगे माइग्रेन की एक दवा आती है, उसके अंदर मोनोपोली है इस कंपनी, ठीक है। उसका दवाई का मेरे को नाम याद नहीं आ रहा। स्टॉक की पी सस्ती है 32.0, स्टॉक का हाई है 5425, करंटली प्राइस है 3744।
हो सकता था मैं कोई और स्टॉक उठा लेता, बट करंट प्राइस पे जो अभी CMP है, ठीक है, और जो वैल्यूएशन अभी हमको मिल रहा है उसके हिसाब से डीवीस लेबोरेटरी यहाँ पे बाई है भाई, इसको उठाना चाहिए, इस वैल्यूएशन पे इसको बाय करना चाहिए। 35.1 की ROE है, 28.2% की ROC 35, तो इसको बाय करना चाहिए। इसमें भी आप 25,000 रुपये आप लगा के चले। मुझे ये स्टॉक इस वैल्यूएशन पे बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो 1 लाख रुपए हमारे इन्वेस्ट हो चुके हैं। अब अगला मैं लेके आता हूँ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इसको भी जगह देते हैं भाई। LTTS 6000 के लगभग का इसका हाई है, करंट प्राइस 3885 है और mission2030 के मेंबर इस स्टॉक को 3000 से पकड़ के बैठे हैं। तो ज्वाइन करिए अगर आपको mission2030 जुड़ना है मेरे साथ, ठीक है। स्टॉक की P 40.8, market capitalisation mid cap size की कंपनी है, बढ़िया कंपनी है। ROE 24.5%, 30.8%। Artificial intelligence में LTTS एक बहुत बेहतरीन बैट है, बिंदास बाय करिए। रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इंजीनियरिंग ये सब डिजिटलाइज सॉल्यूशन जो चाहिए होते हैं, मेरे को ये कंपनी आप यकीन मानिए इसका भाव एक दिन बहुत ही जल्द 10,000 क्रॉस करता हुआ मिलेगा। जैसे टाटा एलेक्सी गया है ऐसे ये भी जाएगा ऊपर। तो हमारे पैसे लग चुके हैं अब तक इसमें। अगर हम 20,000 रुपये लगाते हैं तो 1,20,000 रुपये हम लोग इन्वेस्ट कर चुके हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम अगले बैट। अगला है दोस्तों नियोजन केमिकल्स, एक केमिकल फील्ड की कंपनी है, ठीक है, केमिकल फील्ड की कंपनी है। इसको रिकमेंड करने का मकसद एक ही है, जो लिथियम आयन की जो अगर देखिए EV आया और आना है एक दिन, तो जो बैटरी पे कॉस्टिंग जाएगी वो बहुत काम करने वाली है। अब बैटरी पे कॉस्टिंग जाएगी तो इसके लिए जो केमिकल कंपनी होंगी वो धमाके पैसा काटेंगी, तो ये उसके अंदर नंबर 1 बैट, ठीक है, नंबर 1 बैट। ऑटो कंपनी पैसा कमाएगी नहीं कमाएगी मैं अभी भी डाउट में हूँ, क्योंकि गाड़ी तो आज भी बिक रही है, भले ही पेट्रोल डीजल की बिक रही है, ठीक है, इनकी जगह EV वाली बिकेंगी और ऑटो कंपनी का तो सेटअप उसको बैठाना पड़ेगा। EV होते ही जो फ्यूल वाली कैटेगरी है जो चेंज होगी वो आपकी बैटरी पे चली जाएगी, तो ये तो फायदा उठाएंगे उठाएंगे। तो इसमें मेरे को नियोजन केमिकल बहुत पसंद है, इसको बाय करना चाहिए। स्मॉल कैप साइज की कंपनी है, थोड़ा पी महंगा है, फिलहाल 1500 के आसपास का है। अगर आपको ये 1200 1100 के आसपास को कभी में लगता है तो इसको और उठाना है और बाय करना है। फिलहाल यहाँ पे भी आप इसमें 20,000 रुपये लगा के चल सकते हैं।
अगला स्टॉक आता है दोस्तों क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी। ये भी मुझे बहुत बेहतरीन कंपनी लगती है। एक 18,000 करोड़ के करीब की इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन है। थोड़ा सा स्टॉक की पी महंगी है, 1700 के आसपास ट्रेड कर रहा है, बट कभी आपको ये 1400 से 1500 के बीच में मिले, आप इसको और बाय कर सकते हैं। बढ़िया पैसा इसमें बनेगा फ्यूचर में, बहुत ज़बरदस्त कंपनी है। 35 के करीब की ROE है, 46.6% की ROCE है। 2700 का कंपनी का हाई अब तक 52 वीक का, फिलहाल अच्छी वैल्यूएशन पे नीचे की तरफ करेक्ट होके, बट स्टिल महंगा है, पर नीचे गिरता है तो और बाय करना है। तो इसमें यहाँ पे आप 15,000 रुपये लगा के चल सकते हैं। ठीक है, अब तक हम लगा चुके हैं 1,55,000, बचे 45,000, यानी 15-15 हज़ार की तीन कंपनी। अगला स्टॉक आता है दोस्तों ग्यूफिक बायोसाइंस, एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है। अब इसको रिकमेंड करने का क्या है, करंट प्राइस 202, स्टॉक की पी 22.8, बहुत छोटी कंपनी है, 2000 करोड़ के करीब का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। बट ये देखिए, मुंह के अंदर पानी आ जाए। ROCE 43.3%, ROC 46.3%। बिंदास पैसा लगाओ इस स्टॉक में, बिंदास। ये 200 का जो भाव 290 का 52 वीक हाई दिख रहा है, बहुत जल्द टूट जाए और अच्छी वैल्यूएशन पे अवेलेबल, बढ़िया वैल्यूएशन पे अवेलेबल। 15,000 रुपये इसमें भी आप लगा के चलिए, धोखा नहीं देगा ये। 15,000 50,000 बनाने का दम रखता है। अब अगला स्टॉक जो आता है, अगले 15,000 ले, भूलना नहीं है, एफले इंडिया लिमिटेड, सबको पता है। स्टॉक 69.2 भी थोड़ी महंगी है, बट नीचे गिरे दोबारा बाय करिए, 1200 के आसपास अवेलेबल है। 1500 का इसका 52 वीक हाई है, बताने की जरूरत है नहीं। 27.9%, 27.8%, बिंदास बाय कीजिए। मिड कैप साइज की या स्मॉल कैप साइज आप कह सकते हैं उसकी कंपनी है, आंख बंद करके बाय कीजिए। एफले इंडिया लिमिटेड छोड़िए, ठीक है। अब बचे हमारे, इसमें भी हम 15,000 रुपये अपने लगाते हैं, बचे हमारे अब दो स्टॉक, जिसमें से एक स्टॉक है अपना रेडिको खैतान। ठीक है दोस्तों, रेडिको खैतान शराब बनाने वाली कंपनी है, धंधा गंदा है पर धंधा है, बोतल मत खरीदो, स्टॉक खरीदो, ठीक है। ये पहली ऐसी कहने इंडियन जो विस्की है उनको ब्रांड, जैसे आप नाम सुना होगा आपने अमृत, ठीक है, जैसलमेर, तो भैया ये बहुत बढ़िया कर रही है कंपनी। और रामपुर ब्रांडेड है ये, और मतलब जो <clears throat> महंगी जो विस्की होती है, ठीक है, जिनके प्राइस 4-4, 5-5 हज़ार, that too Indian made, Indian brand, वो ये कंपनी बना रही है। तो मुझे तो लगता है इसका प्राइस जो 960 का एक दिन 2000 भी दिखाएगा, ठीक है। तो इसको भी आप बाय करके चल सकते हैं। 16.5%, 13.4% का बढ़िया है, स्टॉक की पी भी ठीक ठाक है, तो इसमें भी आप 15,000 रुपये लगा के चल सकते हैं। तो लग गया क्या दोस्तों हमारा 2 लाख रुपया लग गया कि नहीं लगा? एक बार देख लेते हैं। 25 इसमें लग गया, ITC में 25 लग गया, 50 हो गया, HCL take में 25 लग गया, 75 हो गया, DV slag में 25 लग गया, 1 लाख रुपया हो गया, LNT में LTTS में हमने 20 लगाया है तो 1,20,000 हो गया, ठीक है। और हमने नियोजन केमिकल में भी 20 लगाया है तो 1,40,000 हो गया। और फिर हमें चाहिए अब 4 कंपनी, तो वो है ये ग्यूफिक बायोसाइंस 15,000, क्लीन साइंस 15,000, रेडिको खैतान 15,000, एफले 15,000। 2 लाख रुपए हमने आज इन्वेस्ट कर दिए हैं। और अगर आप इस portfolio को 2025 तक होल्ड करके रखते हैं तो ये 2 लाख रुपए आपके 3 से 4 लाख रुपए के बीच में आपको डेफिनेटली मिलने चाहिए। इतना पैसा इसमें बनना चाहिए। और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, mission2030 वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं 2030 तक, तो जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पे उसका लिंक है, कांटेक्ट कर सकते हैं। पर्सनल हैंड होल्डिंग आपको मिलेगी, कब क्या बाय करना है, कैसे लेना है, कितना बाय करना है, उस चीज़ की जानकारी आप ले सकते हैं। चलिए, thank you very much दोस्तों।